C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा सात के लिए Urdu की पाठ्य पुस्तक Apni Zaban भाग दो।
Apni Zaban, सातवीं जमात के लिए Urdu की दरसी किताब।
आइए सुनते हैं Apni Zaban भाग दो का इक्कीसवां सबक।
सबक 21 Khwaja Qutubuddin Bakhtiyaar Kaki. सफ़ा नंबर 145।
हज़रत Khwaja Qutubuddin Bakhtiyaar Kaki रहमतुल्लाह अलैह चिश्तिया सिलसिले के कामिल दरवेश थे। आपके वालिद सैयद कमालुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह बगदाद के गांव अवश के रहने वाले थे। उनकी वालिदा बड़ी नेक खातून थीं। दिन रात इबादत में मशगूल रहतीं। जब कभी कुरान शरीफ की तिलावत फरमाती तो ख्वाजा बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह को अपने करीब बैठा लेती।
सफ़ा नंबर 146। वो अभी सिर्फ ढाई साल के थे कि उनके वालिद का इंतकाल हो गया। वालिदा ने अपनी ख़ास निगरानी में उनकी तरबियत की। जब वो चार साल के हुए तो वालिदा ने पढ़ने के लिए उनको ख्वाजा मुइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह के पास भेज दिया, जो उन दिनों अवश में ही ठहरे हुए थे। कहा जाता है कि जब ख्वाजा मुइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह ने उनको दर्स देना शुरू किया तो गैब से एक आवाज़ आई,
ऐ ख्वाजा, कुछ देर ठहर जाओ, काजी हमीदुद्दीन नागौरी आते हैं, वही बख्तियार काकी को पढ़ाएंगे।
खुदा के हुक्म से कुछ ही देर बाद वहाँ काजी हमीदुद्दीन नागौरी तशरीफ़ लाए। बख्तियार काकी से पूछा,
क्या पढ़ोगे?
इस पर बख्तियार काकी ने कुरान शरीफ की एक आयत पढ़कर सुनाई। वो बख्तियार काकी की ज़ुबान से कुरान शरीफ की आयत सुनकर हैरान रह गए कि चार बरस का ये बच्चा छोटी सी उम्र में इस तरह की आयत पढ़ सकता है। लिहाजा उस्ताद ने पूछा,
तुमने कुरान शरीफ किससे पढ़ा?
आपने कहा, मेरी वालिदा को आधा कुरान शरीफ याद है, उन्हीं से सुनते सुनते मुझे भी याद हो गया। ये जानने के बाद काजी हमीदुद्दीन नागौरी ने उन्हें बहुत जल्द बाकी कुरान शरीफ भी हिफ्ज़ करा दिया। जब कुतुब साहब की उम्र पाँच साल की हुई तो वालिदा ने मुलाजिम के साथ उन्हें मोहल्ले के मकतब में भेजा। मकतब जाते हुए रास्ते में एक बुजुर्ग मिले। उन्होंने नौकर से पूछा,
इस बच्चे को कहाँ लिए जा रहे हो?
नौकर ने कहा,
मोहल्ले के उस्ताद के पास ले जा रहा हूँ।
तब बुजुर्ग ने कहा,
बच्चे को मदरसे ले जाने के बजाय मौलाना अबू हफ्स के पास ले जाओ, वही इस बच्चे को दर्स देंगे।
और मौलाना को ताकीद फरमाई,
पूरी तवज्जो से इन्हें पढ़ाइए, इनसे बड़े-बड़े काम लेने हैं।
जब वो बुजुर्ग चले गए तो मौलाना ने उस शख्स से फरमाया,
तुम्हें मालूम है ये कौन बुजुर्ग थे? ये हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम थे, जो खुदा की तरफ से इस खिदमत पर मामूर किए गए थे। ये भटके हुए लोगों को सही रास्ता दिखलाते हैं।
तालीम मुकम्मल होने तक बख्तियार काकी अपने गांव में ही रहे। जब वो सिने बलूग़ को पहुंच गए तो वो तलाश हक के लिए घर से बाहर निकले। सफ़ा नंबर एक सौ सैंतालीस। उन्हीं अय्याम में कुतुब साहब को मालूम हुआ कि हज़रत ख्वाजा मुइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह अस्फहान तशरीफ़ लाए हुए हैं। आपने वहाँ पहुंचकर उनकी खिदमत में हाज़िरी दी और बख्तियार काकी उनके मुरीद हो गए। वो अपने मुर्शिद ख्वाजा मुइनुद्दीन चिश्ती के साथ मक्का मुअज़्ज़मा पहुँचे और वहाँ से मदीना मुनव्वरा हाजिर हुए। इसी सफ़र में उनकी मुलाकात एक और बुज़ुर्ग से हुई। उन्होंने बख्तियार काकी को नसीहत की,
दुनिया की चीज़ों की ख्वाहिश न करना, मालो दौलत जमा न करना, जो कुछ मिले उसे खुदा की राह में खर्च कर देना और अल्लाह की इबादत के सिवा दूसरे फजूल कामों में वक्त न गंवाना।
मदीना मुनव्वरा से वापसी के बाद वो अपने मुर्शिद के साथ बगदाद में रहकर इबादत के अलावा अवाम को नेक काम करने की हिदायत करने लगे। बचपन ही से आप नेक सीरत और पाक दिल इंसान थे। आपके दिल में अल्लाह की सच्ची मोहब्बत थी। आप कसरत से नमाज और दूसरी इबादतों में भी मशगूल रहते। ज़्यादा वक्त अल्लाह की याद में बसर करते। जैसे जैसे वक्त गुजरता गया, अल्लाह की मोहब्बत ने आपको दुनिया और दुनिया के मालो मता से बिल्कुल बेनियाज कर दिया था। आप निहायत सादा ज़िंदगी बसर करते, मुख्तसर खाना खाते, बस इस कदर जिससे जिस्म जां का रिश्ता बाकी रह सके, इससे ज़्यादा खाना आप पसंद ना फरमाते। बादशाह वक्त और शहर के लोग हमेशा आपकी खिदमत में बड़े बड़े नजराने पेश करते, मगर आप उन सब को गरीबों और मोहताजों में तकसीम कर देते। दिल्ली में क़याम के दौरान हमेशा खुदा की याद में महो रहते और किसी से नजराना वगैरह भी कबूल नहीं फरमाते थे। अहलो अयाल निहायत तंगी में दिन गुजारते थे। जब कभी घर में कुछ ना होता तो आपकी अहलिया पड़ोस में रहने वाले बक़ाल की बीवी से कर्ज लेकर काम चलाती थीं। पैसा आने पर उसका कर्ज अदा कर देती थीं। रिवायत है कि एक रोज़ बक़ाल की बीवी ने ताना दिया।
हम्म, अगर मैं तुम्हें कर्ज ना दूं तो तुम्हारे बाल बच्चों का पेट कैसे भरे? उसकी इस बात से हजरत को सख्त तकलीफ पहुंची। आपने इरशाद फरमाया,
आइंदा किसी से कर्ज मत लेना। अगर ज़रूरत पेश आए तो ताक में से काक ले लिया करो।
काक यानी रोटियां। उसके बाद से ज़रूरत पड़ने पर ताक से गरम गरम रोटियां ले लिया करती। इसी सबब से Khwaja Qutubuddin Bakhtiyaar Kaki कहलाने लगे। सफ़ा नंबर 148। हज़रत बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह को जब अपने मुर्शिद ख्वाजा अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह के हिंदुस्तान पहुंचने की इत्तला मिली तो वो भी हिंदुस्तान के लिए रवाना हो गए। कुछ दिन मुल्तान में रहने के बाद फिर दिल्ली आ गए। बादशाह शमसुद्दीन अल्तमश उनकी बहुत इज्जत करता था। उसे जब ये मालूम हुआ कि हज़रत बख्तियार काकी दिल्ली तशरीफ़ ला रहे हैं तो वो शहर से बाहर जाकर उनसे खुद मिला और बड़ी इज्जत व मोहब्बत से पेश आया। बादशाह बख्तियार काकी के पास हफ्ते में दो बार हाजिरी देता। अवाम व खवास सब आपसे अकीदत रखते। आपके दरबार में सबको यकसा मकाम हासिल था और सभी लोग आपके गिरवीदा थे। दिल्ली पहुंचने के बाद आपने अपने मुर्शिद ख्वाजा अजमेरी को ख़त लिखा और अजमेर आने की इजाज़त चाही, लेकिन मुर्शिद ने उन्हें दिल्ली ही में ठहरने का मशवरा दिया ताकि वो वहाँ लोगों की खिदमत कर सकें। एक दफ़ा हज़रत ख्वाजा अजमेरी किसी वजह से दिल्ली तशरीफ़ लाए तो उन्होंने बख्तियार काकी को अपने हमरा ले जाना चाहा। ये खबर सुनते ही पूरे शहर के लोग और बादशाह भी हज़रत ख्वाजा अजमेरी के पास आए और उनसे गुजारिश की कि हज़रत बख्तियार काकी को अजमेर ना ले जाएं। हज़रत ख्वाजा अजमेरी ने लोगों की जब ये हालत देखी तो फरमाया,
बाबा कुतुब, तुम दिल्ली ही में रहो। तुम्हारे दिल्ली छोड़ने से ये सब लोग रंजीदा हो जाएंगे और मैं नहीं चाहता कि तुम इनके दिलों को दुखाओ।
आपकी वफ़ात 1237 में हुई। आपका मज़ार मेहरौली दिल्ली में है, जहां दिन रात लोगों का हुजूम रहता है और आपकी बुजुर्गी का फैज़ जारी है। मानी याद कीजिए। कामिल,
पूरा बड़ा।
दरवेश,
फ़कीर, खुदा से करीब शख्स, खुदा रसीदा बुजुर्ग।
आयत,
अलामत, निशानी, कुरान शरीफ का एक मुकम्मल जुमला।
हिफ्ज़ करना,
ज़बानी याद करना।
मामूर,
मुकर्रर,
मुरीद।
किसी बुजुर्ग की हिदायत पर चलने वाला, अहद करने वाला, अकीदतमंद।
मुर्शिद,
पीर, हिदायत करने वाला, नेक राह बताने वाला।
नजराने,
नजराना की जमा, एहतराम के साथ किसी को दिया जाने वाला तोहफ़ा या रकम।
महू होना,
गुम होना, कुछ खबर ना होना।
अहलिया,
बीवी,
बक़ाल,
बनिया, परचून फरोश।
ताना,
तंज करना।
काक,
रोगनी रोटी।
ताक,
मेहराब, सामान रखने के लिए दीवार में बनी हुई वो जगह जिस जगह पर चिराग या छोटा मोटा सामान रखा जाता है।
अकीदत,
यकीन, गहरा दिली लगाव।
सरशार,
बेखुद मस्त।
गलबा,
छा जाना।
फैज़।
फ़ायदा, नफ़ा।
सफ़ा नंबर एक सौ उनचास। सोचिए और बताइए। सवाल एक।
हज़रत Khwaja Qutubuddin Bakhtiyaar Kaki का ताल्लुक़ किस सिलसिले से था?
सवाल दो।
Khwaja Qutubuddin Bakhtiyaar Kaki की तरबियत किसकी निगरानी में हुई?
सवाल तीन।
काजी हमीदुद्दीन नागौरी ख्वाजा बख्तियार काकी की किस बात पर हैरान हुए?
सवाल चार।
सफ़र के दौरान एक बुज़ुर्ग ने ख्वाजा बख्तियार काकी को क्या नसीहत की?
सवाल पाँच।
हज़रत खिज्र अलैहिस्सलाम ने मौलाना अबू हफ्स को क्या ताकीद फरमाई?
सवाल छः।
Khwaja Qutubuddin Bakhtiyaar Kaki को काकी क्यों कहा जाता है?
सवाल सात।
हज़रत बख्तियार काकी किस बादशाह के ज़माने में हिंदुस्तान तशरीफ़ लाए?
सवाल आठ।
हज़रत बख्तियार काकी ख्वाजा मोइनुद्दीन के साथ अजमेर क्यों नहीं गए?
सवाल नौ।
बख्तियार काकी का मज़ार दिल्ली में कहाँ वाक़ है?
सफ़ा नंबर एक सौ पचास। वाहिद जमा अलग-अलग करके लिखिए।
खातून,
आयतें,
मकतब,
बुजुर्ग,
हिदायात,
इबादतों,
ख्वाहिश,
नजराने,
शेर,
महफिल। इन लफ्ज़ों को जुमलों में इस्तेमाल कीजिए।
दरवेश,
निगरानी,
हिफ्ज़,
मामूर,
नसीहत,
खुशबू।
बताइए कि ये जुमले सही हैं या गलत। एक, हज़रत Khwaja Qutubuddin Bakhtiyaar Kaki रहमतुल्लाह अलैह चिश्तिया ख़ानदान के कामिल दरवेश थे। सही या गलत?
दो, उनकी बुजुर्गी की शोहरत सिर्फ बगदाद में थी, सही या गलत?
तीन, हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह अस्फहान तशरीफ़ नहीं ले गए। सही या गलत?
चार, बचपन ही से आप नेक सीरत और पाक दिल इंसान थे, सही या गलत?
पाँच, पूरे शहर के लोग और ख़ुद बादशाह भी हज़रत ख्वाजा अजमेरी के पास आए और उनसे गुजारिश की कि हज़रत बख्तियार काकी को अजमेर ले जाएं। सही या गलत? सफ़ा नंबर एक सौ इक्यावन। अमली काम।
Khwaja Qutubuddin Bakhtiyaar Kaki की ज़िंदगी से मुताल्लिक़ किसी वाक़ये को Apni Zaban में लिखिए।
गौर करने की बात।
हिंदुस्तान में बाहर से कई अल्लाह वाले तशरीफ़ लाए। ख्वाजा बख्तियार काकी भी उन्हीं में से एक हैं। इन बुज़ुर्गों ने मुल्क में बड़े-बड़े काम किए, ख़ास तौर पर गरीबों और मोहताजों की खिदमत के लिए खानकाहें बनाईं और खुदा के बंदों को प्यार मोहब्बत का सबक पढ़ाया। इनकी खानकाहें हर मज़हब व मिल्लत के लोगों के लिए हर वक्त खुली रहती थीं। आम इंसानों में मोहब्बत और इत्तिहाद पैदा करना इनका असल काम था। ख्वाजा बख्तियार काकी के ज़रिए बहुत से ऐसे हैरत अंगेज़ वाक़यात ज़ाहिर हुए जो इंसान की अक्ल में नहीं आते। ऐसे वाक़यात को जो इंसान की अक्ल में ना आते हों करामत कहते हैं। Khwaja Qutubuddin Bakhtiyaar Kaki से बहुत सी करामातें ज़ाहिर हुईं। ताक से मिलने वाली रोटियों का किस्सा भी ख्वाजा साहब की एक करामत है।
इसी के साथ Apni Zaban भाग दो का इक्कीसवां सबक यहाँ ख़त्म हुआ। ये Apni Zaban भाग दो का आखिरी सबक है। इसी के साथ ये किताब भी यहाँ पूरी हुई। प्रस्तुति C I E T N C E R T, New Delhi, Bharat.